नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, जब भी भारत के अंदर एक जेट इंजन को बनाने के लिए बात होती है तो उस समय हमारी जनता का मेनली फोकस जाता है एक जॉइंट वेंचर के ऊपर, जहां पर हम 110 किलो न्यूटन के इंजन को बनाने के लिए फ्रांस की Safran या फिर यूके की जो आरआर कंपनी है इनके साथ में एक जॉइंट वेंचर को सेटअप कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही हम जो और प्रयास यहाँ पर कर रहे हैं तो उनके ऊपर लोगों का ज़्यादा फोकस नहीं जाता है। जैसा कि हाल ही में एक जेट इंजन को बनाने के लिए भारत के अंदर तीन बड़े कदम उठाए गए हैं, जिनके बारे में मेन स्ट्रीम मीडिया में ज़्यादा बात नहीं की गई है। लेकिन दोस्तों, जैसे ही भारत ने अपना डिफेंस एक्सपो होस्ट किया है तो इसके बाद में भारत ने जॉइंट वेंचर का ये जो प्रपोजल रख रखा है तो इसमें जितनी भी कंपनियां हैं ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुकी है, जिसमें आप सबको जीई, Safran और यूके की Rolls Royce देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, भारत ने क्या बड़े स्टेप उठाए हैं इनके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे और साथ में आज की जो खबर निकल करके आई है उसके बारे में भी मैं आप सबको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अभी से वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जाकर के जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो खबर फ्रांस की Safran कंपनी की साइट से सामने निकल करके आई है, जिसके अनुसार ये कंपनी जैसा कि राफेल फाइटर जेट के लिए अपने स्नैकमा एम एटी एट इंजन्स को सप्लाई करते हैं, तो ऐसे में ये भारत की जो BDL यानी कि भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है तो उनके साथ एक जॉइंट वेंचर को सेटअप करेंगे और राफेल के जो स्नैकमा एम एटी एट इंजन्स है तो इनकी मैन्युफैक्चरिंग ये भारत में ही करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमारी जो लीडिंग कंपनी यानी कि एच ए एल है उसको बाहर रखा गया है, जो कि पहले से S U thirty M K I के इंजन्स को बनाती है और साथ में इनके पास इंजन्स को बनाने का एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी है। तो इसका एक सबसे बड़ा कारण ये हो सकता है कि आने वाले समय में जेट इंजन्स और फाइटर जेट को लेकर के एच ए एल काफ़ी ज़्यादा बिजी रहने वाली है और भारत की जो रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, जिसके कारण उसको केवल एक सरकारी कंपनी के माध्यम से पूरा नहीं किया जा सकता है। इसी के कारण Safran का यहाँ पर ये ऑफर है कि ये भारत की प्राइवेट कंपनी BDL यानी कि भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के साथ में इस जॉइंट वेंचर को सेटअप करेंगे और यहाँ तक कि इनके जो टी फोर्टीन इंजन्स है तो उनको भी भारत के अंदर ही बनाया जाएगा। और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि भारत कहीं ना कहीं 36 राफेल फाइटर जेट को परचेज करके ये इंश्योर कर चुका है कि अब एम एम आर सी डील के अंतर्गत हम डेफिनेटली फ्रांस से जो राफेल फाइटर जेट है उन्हीं को परचेज करने वाले हैं। तो कुछ लोगों का यहाँ पर क्वेश्चन रहता है कि ये डील कब साइन होगी। तो देखिए दोस्तों, भारत अब यहाँ पर इनके जो एफ फोर वेरिएंट के राफेल फाइटर जेट है उनको चाहता है, जो कि अभी के लिए बन करके तैयार नहीं है। ये फाइटर जेट 2024 तक ही बन करके तैयार हो पाएगा। तो ऐसे में अभी के लिए इस डील के ऊपर भारत ने कुछ ज़्यादा बड़ा कदम अभी के लिए नहीं उठाया है, जिसके कारण हम चाहे तो अच्छा खासा समय लेकर के इस डील के माध्यम से जो टेक्नोलॉजीज और साथ में काफ़ी ज़्यादा सुविधाएं हैं वे अपने अनुसार करवा सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आप सबको बताया कि भारत ने अभी के लिए डायरेक्ट एक जॉइंट वेंचर को सेटअप नहीं किया है, जिसके तहत हम यूके की आरआर या फिर जो Safran कंपनी है इनके साथ में एक 110 किलो न्यूटन का इंजन बनाने वाले हैं। तो अभी के लिए उसके ऊपर तो कोई बड़ा डिसीजन नहीं लिया गया है, लेकिन जल्द ही उसके ऊपर भी आपको एक जो फैसला वो दिखाई देगा। लेकिन बैकग्राउंड में एक जेट इंजन को बनाने के लिए जो वर्क है वो काफ़ी ज़्यादा तेज हो चुका है। जैसा कि अब फ्रांस की Safran कंपनी भारत के अंदर अपने राफेल के इंजन्स को बनाने के लिए तैयार है। जो अमेरिका की जीई कंपनी है तो वो भी पहले ही मान चुकी है कि तेजस एम के टू के लिए जो G E F four one four engine होंगे तो उनको टी ओ टी के साथ में भारत के अंदर ही मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जिसमें जो I P rights हैं वे आप सबको अमेरिकन जी ई के पास देखने को मिलेंगे। लेकिन इससे भी कहीं ना कहीं भारत का जो एरोस्पेस प्रोग्राम है इसको काफ़ी ज़्यादा बड़ा बूस्ट मिलता है, जिससे कि हमारे जो स्वदेशी फाइटर जेट है तो उनमें हमारे खुद के इंडिजीनियस कंटेंट की मात्रा आप सबको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसी के साथ में हमारा ड्राई कावेरी इंजन भी अब अपने टेस्टिंग के लिए रशिया के अंदर रेडी है, जहां पर इसके हाई एल्टीट्यूड के टेस्ट को कंडक्ट किया जाएगा, जिसके लिए इसको अब I L seventy six test bed के ऊपर इंटीग्रेट किया जा रहा है। तो ये तो केवल वे तीन बड़ी डेवलपमेंट है जो कि हाल ही के डिफेंस एक्सपो के दौरान में घटी है। इससे पहले मैं आप सबको बताऊं, भारत के अंदर कई ऐसी जेट इंजन से रिलेटेड जेट टेक्नोलॉजीज है जिनको मास्टर कर लिया गया है। इसी के साथ में हम हेलीकॉप्टर के इंजन को बनाने के लिए पहले से फ्रांस के साथ में एक जॉइंट वेंचर को सेटअप कर चुके हैं और हमारे ड्राई कावेरी के ऊपर उसका जो आफ्टर बर्नर सेक्शन है दोबारा से काम शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ओवरऑल इन सारी डेवलपमेंट्स के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको भविष्य में भी ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।